कहते हैं राजनीती का अप्राधी करण हो रहा है परंतु सत्य तो ये है कि अप्राध का राजनीती करण हुआ है सत्य विजई नहीं होता जो विजई होता है वहीं सकते है वीहडों में भागते प्रशासन से छिपते न सुकून की रोटी नसीब न चैन की नीम न कोई यैश्वाराम हर तरफ दर डर आतंग हर पल मात का इल्वजार डाकू पैदा नहीं होता डाकू बनाया जाता है समाज के तधा कथित भेकेदार एक सीधे सहरल इंसान को बना देते हैं अपने शर्यंत्रों का शिकार अप्धिर फैलाते हैं स्याह और सफेद का भ्रहम किसी स्याह और सफेद की कड़ी में पैदा होता है कोई रॉबिन होड कोई पुतली बाई कोई भूलन देवी कोई सुल्ताना डाकू और शिवकुमार पटेल उर्फ ददु उर्फ ददुआ जो लिखता है एतिहास के पन्नों में एक नया अत्याय राजनीती का एक महरा शिवकुमार पटेल उर्फ ददुआ जब अन्याय के विरुद्ध खड़ा होता है एक साधारन इनसान दुआ जाता है तूफान जलजला और फिर बनता है ददुआ दलितों, शोशितों, पीडितों का मजीहा नयाय का रक्षक, इनसानियत का रखवाला सत्ता के विरुद्ध खड़ी एक बुलंद मीनार जिसने हिरा दी सत्ता की चूले ददुआ एक सम्मानित शब्द बन जाता है ददुआ सत्ता के गर्यारों में आतंक का पर्याय ददुआ